Hello friends, welcome back to my channel. Friend, आप लोग कैसे हो ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड, आप लोगों के लिए न्यू किचन टिप्स लेके हम आ गए। फ्रेंड फ्रेंड ये छोटे छोटे टिप्स हैं जो हमारे कामों को बहुत आसान बना देते हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। फ्रेंड, हमने कौन कौन से किचन टिप्स शेयर किया है। तो फ्रेंड, इस समय ठंड का टाइम है और धनिया की पत्ती जो है तो अच्छी मात्रा में अच्छी आती है और अच्छे यानी रेट में भी रहती है। तो ये क्या रहता है कि इकट्ठा हम लोग ले लेते हैं। तो इसको कैसे स्टोर करेंगे तो आप लोग में वीडियो में बने रहिएगा। तो इसको क्या करें हैं, इसको पत्ता पत्ता पहले निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से अगर आपके पास काफ़ी टाइम है तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं आराम से धूप में बैठ के। अगर टाइम नहीं कम है तो चलिए उसको भी देख लेते हैं आपको कैसे करना है। तो आपको क्या करना है कि एक एक ऐसे ले लेना है इस प्रकार से, और जो पके हुए नहीं ख़राब पत्ते हैं उनको निकाल देना है। तो इस प्रकार से आप ले लीजिए। ये देखिए, और फ्रेंड इसको हमने धोया नहीं है, पानी में नहीं डाला है, क्योंकि पानी में डाल देते हैं तो ये क्या रहता है कि पानी अच्छे से सूख नहीं पाता है, फिर ये जो है तो ख़राब होने लगती है। तो इसको हम धोए नहीं हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यानी एक किलो के आसपास रही है धनिया की पत्ती, तो इसको मैं धोई नहीं हूँ, ऐसे यानी इसको रख दूँगी और यानी साफ़ करके फिर जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो इसको हम धो लेंगे। तो इस प्रकार से हम इसको यानी साफ़ कर लेते हैं। तो वीडियो में देख सकते हैं फ्रेंड कैसे इसको साफ़ कर रहे हैं। तो ये देखिए, तो इकट्ठा ले लेते हैं और इस प्रकार से फिर ये देखिए, ये इस प्रकार से हम इसको निकाल देते हैं। तो देखिए फ्रेंड कितने आसानी से साफ़ हो गई है धनिया की पत्ती, पूरी साफ़ कर लिए हैं। तो फ्रेंड चलिए इसको स्टोर करने का तरीका भी देख लेते हैं, इसको कैसे स्टोर करेंगे जिस जिससे ये लंबे समय तक रही आएगी। तो फ्रेंड आपके पास अगर इस प्रकार से कंटेनर है, कुछ भी आपके यहाँ सामान वगैरह खाने के नहीं आते हैं तो ऐसे कंटेनर ज़रूर होंगे। तब क्या करिए कि इसमें एक टिश्यू पेपर नीचे डाल दीजिए। तो फ्रेंड क्या रहता है कि इसमें यानी जो नमी रहती है, कुछ भी आती है नमी, तो यानी टिश्यू पेपर में वो सोख लेता है। तो ये देखिए इसमें हम रख दिए हैं अच्छे से इसको, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धनिया की पत्ती है तो इसको थोड़ा सा हम इस तरह से स्टोर कर रहे हैं। तो ये ऊपर से भी टिश्यू पेपर को हम लगा देते हैं जिससे धनिया की पत्ती हमारी फ्रेश बनी रहे। तो ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड, अब इसमें भी हम रख देते हैं इसी प्रकार जैसे उसमें रखे थे।
तो ये देखिए, इसको भी रख देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, रख दिए हैं, इसको भी बंद कर दिए हैं उसी प्रकार। तो देखिए फ्रेंड, अब फ्रेंड अब इतनी बच गई है। अब अगर आपके पास कंटेनर वगैरह ऐसे नहीं है तो आप क्या करिए कि एक पॉलीथीन ले लीजिए, कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं उसमें पॉलीथीन में हम इसको कैसे स्टोर करेंगे। तो आप इस प्रकार से रख दीजिए पूरी धनिया की पत्ती। तो देखिए इसमें पॉलीथीन में हम रख दिए हैं। ये देखिए फ्रेंड, अब इसमें हम गांठ लगा देते हैं और जो इसमें हवा है अंदर उसको हम इस तरह से दबा के निकाल देते हैं। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड, हम धनिया की पत्ती इस तरह से स्टोर कर सकते हैं और रख सकते हैं। ये दस दिन पंद्रह दिन आराम से अच्छे से चल सकती है। और जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो इसको निकाल लीजिए इससे और साफ़ करके धो के इसको यूज कर सकते हैं धनिया की पत्ती को। तो फ्रेंड ये अगली टिप्स ये है, इस प्रकार की है, जैसे कि पॉलीथीन आती है और फिर पॉलीथीन को हमको अच्छे से रखना है, उसमें एक भी यानी सिलबट्टे वगैरह ना पड़े और जब भी ज़रूरत को नहीं पड़े तो हम यूज कर सके। तो आप क्या करिए कि कुकर ले लीजिए, कुकर को गर्म नहीं करना है, कुकर ठंडा ही रहे और इस प्रकार से आप ले लीजिए। खाली कुकर, इसमें कुछ खाना वगैरह नहीं बना है तो इस प्रकार से आप इस पॉलीथीन में अच्छे से रगड़ दीजिए। तो इससे क्या होगा कि ये आपकी जो पॉलीथीन है तो इसमें अच्छे से उसमें यानी जो है तो इस प्रकार से इसको फोल्ड कर देंगे। तो ये ऐसे रख देंगे तो जब भी आपको ज़रूरत पड़ी वैसे सामान रखना है तो आप इसमें रख सकते हैं। और किसी को ऐसे देना भी है कुछ तो इसमें दे सकते हैं फ्रेंड। और अच्छे देखने में भी अच्छी लगती है। और अब यानी जब भी हम खाली हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं तो पॉलीथीन तो आती रहती है, सब्जी भाजी लाते रहते हैं, तो आप इस प्रकार से पॉलीथीन को आप फोल्ड करके रख सकते हैं। देखने में भी अच्छी लगती है। इसको आप खोल के किसी को देंगे कुछ इसमें सामान, उसमें भी ये अच्छी दिखेगी। तो देखिए फ्रेंड, इस प्रकार से हम इसको फोल्ड कर लिए हैं। तो इस प्रकार से सभी जो पॉलीथीन है हम फोल्ड करके जितनी ज़रूरत है उतनी हम रख लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये टिप्स आप लोगों को कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स कौन सी है? तो फ्रेंड अगली टिप्स इस प्रकार, जैसे सूरन जो रहता है उसको आप यानी ऐसे नहीं काट सकते हैं। हाथों में यानी ग्लव्स पहनिए, नहीं तो फिर इस तरह से पॉलीथीन हाथों में लगाइए, क्योंकि ये आप ऐसे यानी हाथों से काटेंगे तो आपके हाथों में लगेगा और खुजली होगा, और खुजली इसकी जो रहती है सूरन की बहुत ज़्यादा रहती है। तो आप इस प्रकार से हाथों में पॉलीथीन को बांध लीजिए, दोनों हाथों में इस प्रकार से बांध लीजिए। और इसको क्या करिए, चलिए देख लेते हैं इसको कैसे कट करेंगे। तो इस प्रकार से देखिए बांध लिए हैं। अब इसको हम कट करेंगे। इसमें क्या रहता है, हाथ भी हमारे काले नहीं होते, क्योंकि सूरन काटने से थोड़ा सा हाथ भी में पड़ता है, नहीं काले होने लगते हैं, और इसमें खुजली भी होने लगती है, इचिंग भी होने लगती है। और इस प्रकार से हम इसको कट कर लेंगे सूरन को। तो देख सकते हैं फ्रेंड वीडियो में कैसे कट कर रहे हैं। तो ये देखिए, और थोड़ा सा ये हार्ड आता है काटने में, नहीं आसानी से ये नहीं कटता, थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए फ्रेंड ये कट कर लिए हैं। अब इसको हम थोड़ा नहीं छोटे पीस कर लेते हैं। तो ये देखिए इस प्रकार से हम इसको बीच से कट कर लेते हैं। और इसको अब जो ऊपर का छिलका है इसको भी हम निकाल देते हैं। और ये पॉलीथीन लगाए हैं तो आसानी से निकाल लेंगे और हाथ में नहीं लगेंगे, नहीं तो ऐसे होता तो बहुत ही नहीं हाथ में लग जाता और ईचिंग होती। तो इस प्रकार से हम इसके छिलका को भी निकाल लेते हैं। तो ये फ्रेंड निकाल लेते हैं, चलिए फटाफट पूरे यानी सूरन के। तो देखिए फ्रेंड निकाल लिए इसके छिलका को। अब इसको चलिए हम एक कुकर लेते हैं। कुकर में हम पानी डाल दिए हैं यहाँ पर। अब इसमें हम क्या डालेंगे, सूरन को डाल देंगे। ये देखिए डाल दिए हैं। अब इसमें हम क्या डालते हैं फ्रेंड, और सूरन को ऐसे यानी बिना खटाई के आप उबाल यानी खा नहीं सकते हैं। इसमें जब भी आप उबालेंगे तो इसमें कुछ खटाई डाल दीजिए, अंचूर, और आपके पास नींबू नहीं है तो अंचूर भी डाल सकते हैं। तो इसमें अंचूर आप आधा कप डाल दीजिए। और यहाँ पर देखिए हम नींबू यानी तीन नींबू लिए हैं, इसको इसमें अच्छे से निचोड़ देंगे। इससे क्या होगा, इसमें खटास आ जाएगी तो गले वगैरह में लगेगा नहीं, इचिंग ना होगी गले में। तो इस प्रकार से इसमें जो तीनों नींबू को हम निचोड़ देते हैं।
तो देखिए फ्रेंड, नींबू को निचोड़ दिए हैं ये छिलका को भी इसी में हम डाल देंगे, फेंकेंगे नहीं। तो इसमें जो गले में लगता है सूरन वो न लगेगा। और इसको में चलिए हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, आधा चम्मच के करीब इसमें नमक डाले हैं। और इसका जो ढक्कन है तो बंद कर देते हैं। तो ढक्कन को बंद कर दिए हैं। अब इसमें हम सीटी लगा लेते हैं, छः सीटी लगाएंगे। तो फ्रेंड सीटी लगा लिए हैं, छः सीटी। अब इसको देख लेते हैं ओपन करके। तो फ्रेंड ये अच्छे से जो है तो पक गया है सूरन, ये देखिए। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसको निकाल लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए, तो आप ये यानी आपको जैसे पीस चाहिए उस हिसाब से आप कट कर सकते हैं। हम थोड़ा सा इस प्रकार से इसको कट करें हैं बड़े बड़े पीस में। तो देखिए इस प्रकार से फ्रेंड हम कट कर लेंगे पूरे सूरन को। तो देखिए फ्रेंड इसको कट कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसको धूप में सुखवा देंगे, यानी एक दिन के धूप इसमें लग जाएगी। इसके बाद हम इसके फ्राई करके सब्जी बना लेंगे। तो चलिए फ्रेंड अगली टिप्स देख लेते हैं, अगली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड अगली टिप्स इस प्रकार जो सब्जी के छिलका बचता है हम फेंक देते हैं। तो चलिए फ्रेंड इसको बहुत अच्छी खाद बना लेते हैं अपने पेड़ पौधे के लिए। हम लोग जो घर में पेड़ पौधे लगाते हैं उसके लिए बहुत अच्छी खाद बन के तैयार हो जाती है। तो क्या करिए कि आपके पास जैसे बोरी हो कोई भी, उसको ले लीजिए, नहीं तो फिर इस प्रकार से जो थैले वगैरह आते हैं उनको ले लीजिए। तो इसमें और इसमें ये जो मिर्च है तो लाल वाली थी, ये ख़राब हो गई थी, यानी जब लाए थे तभी ख़राब थी ये, तो इनको निकाल लिए। इसके दाना जो है तो हम लगाने बो देंगे तो ये जमाएंगी, उगाएंगी। इसमें हम थोड़ा सा रेत डाल देते हैं, तो ज़्यादा नहीं डालें, बस थोड़ा सा डाले हैं। और चलिए इसमें अब हम मिट्टी डाल देंगे इस प्रकार से इसमें। तो देखिए इसमें मिट्टी डाल दिए हैं और इसमें जो मिर्च लिए थे लाल वाली उसको भी इसी में डाल दिए हैं। को हम पंद्रह दिन के लिए ऐसे ही पैक करके रख देंगे। तो फ्रेंड ये किचन टिप्स कैसी लगी ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर।